Hello everyone, welcome to careersinfo.in. This is Ritu Pandey. स्वागत करती हूँ करियर इन्फो में। और यहाँ पे बात करेंगे ARMY PUBLIC SCHOOL Kapurthala से रिक्रूटमेंट आई है और इस रिक्रूटमेंट को हम डिटेल में देखेंगे। तो मैं यहाँ पर आ गई हूँ वेबसाइट पे और जो कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पे। और यहाँ स्क्रीन पे आप सबसे पहले ये शो हो रहा है कि आप इस वेबसाइट पे जाएंगे कैसे। तो यहाँ पर आप गूगल में टाइप करेंगे A P S K P T dot in और इतना टाइप करके आप जब जाएंगे तो आपको इस तरीके से सरफेस ओपन होकर आएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ये वेबसाइट है और यहाँ पे साथ ही में ये स्क्रॉल करेंगे तो ये इस तरीके से ये रेड कलर का सारा ओपन होके आ रहा है इस तरीके से ये। तो ये लेटेस्ट न्यूज़ में आप ये देखिए, download application form PGT, TGT, counsellor, special educator ये है। तो इसको हम ओपन करके देखेंगे। बट यहाँ आप जब ओपन करेंगे तो यहाँ सिर्फ आपको फॉर्म मिलेगा अप्लाई करने के लिए। और इसके अलावा जो एक अपडेट है आई हुई है न्यूज़पेपर में, वो हम देखेंगे, जिसमें पूरी डिटेल में दी गई हुई है किस तरीके से अप्लाई करना है, क्या-क्या पोस्ट है, तो हम वहाँ जाकर देखेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो ये देखिए, हम यहाँ पर आ गए हैं ARMY PUBLIC SCHOOL Kapurthala की जो एग्ज़ाम सॉरी जो नोटिफिकेशन आई हुई है न्यूज़पेपर में, उस रिक्रूटमेंट को मैं दिखा रही हूँ आपको, जिसमें आप ये देख सकते हैं requires teacher teaching and non teaching staff on a ad hoc basis. और यहाँ पर पीजीटी की वैकेंसी है, TGT की जिसमें साइंस और मैथमेटिक्स है, काउंसलर है, स्पेस स्पेशल एजुकेटर है, लाइब्रेरियन है एंड PRT संस्कृत के लिए वैकेंसी है, अकाउंटेंट की भी यहाँ पे रिक्रूटमेंट दी गई है। यहाँ पर आ, मैं देखूँ कि जो पीजीटी के लिए वैकेंसीज आई हुई है उसमें मास्टर डिग्री मांगी हुई है और पोस्ट ग्रेजुएशन, और साथ ही में यहाँ पे बीएड में मिनिमम 50% मार्क्स आपके लिए होने चाहिए। TGT में साइंस और मैथमेटिक्स की रिक्रूटमेंट है जिसमें ग्रेजुएट के साथ बीएड होना चाहिए और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। काउंसलर के लिए भी यहाँ पे graduate with psychology with a certificate of diploma in counselling में आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए और 3 year as wellness teaching counsellor होनी चाहिए। स्पेशल एजुकेटर के लिए आपको पता ही है कि बीएड और diploma in space special education की होनी चाहिए। लाइब्रेरियन के लिए बी लीव की यहाँ पे रिक्रूटमेंट है एंड PRT के लिए बीएड विद 50% मार्क्स हैं। और इस तरीके से ये रिक्रूटमेंट है।
आगे यहाँ पर और देखते हैं अकाउंटेंट के लिए ई एस एम ओनली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और ये सारी है, थोड़ा जो है ब्लर आया हुआ है, बट फिर भी मैं आपको बोल रही हूँ, आप सुन सकते हैं और समझ सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे एल डी सी की भी वैकेंसीज़ हैं। इसके अलावा यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस किस तरीके से होने वाला है ये मैं आपको बता देती हूँ कि एज लिमिटेशन यहाँ पे below forty years for fresh candidates and below fifty seven years for experience candidates. ठीक है, तो यहाँ पर जो फोर्टी से आ, कम के जो ईयर्स के जो स्टूडेंट्स हैं वो फ्रेशर्स उसमें अप्लाई कर सकते हैं एंड बिलो जो फिफ्टी सेवन से जो बिलो हैं वो एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स भी इसमें अप्लाई, उनके लिए फिफ्टी सेवन है और जो फ्रेशर्स हैं उनके लिए फोर्टी ईयर्स दिए हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे सैलरी के लिए as per E W S rules and regulations यहाँ पर होंगे। साथ ही में यहाँ पे कब आपको अप्लाई करना है तो last date for submission of application form in twenty May two thousand twenty one. Okay, इसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, attested copies for certificate application by email will not be accepted. यहाँ पर आपको अटेस्टेड कॉपी आपको भेजना है और application by email will not accepted, incomplete application will not be accepted. ठीक है, तो ये यहाँ पर दिया हुआ है। साथ ही में आप यहाँ पर देख सकते हैं only shortlisted candidate will be called for interview. जो शॉर्टलिस्टेड होंगे उनके लिए कॉल की जाएगी और यहाँ पर इसका जो इंटरव्यू होने वाली है वो मई या जून में हो सकती है। साथ ही में computer proficiency and teaching will be follow by interview करके यहाँ पे आपको वहाँ पे हो सकता है डेमो वगैरह भी देना पड़े। उसके अलावा यहाँ पर school management reserve the right to increase decrease any vacancies, वो अपनी जो वैकेंसीज़ निकली हैं उन्हें वो डिक्रीज़ कर सकते हैं, इंक्रीज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। इसके अलावा यहाँ पर कोई टी ए डी ए आपको नहीं मिलेगा इंटरव्यू के दौरान। और प्री फॉर यहाँ पे C B C C S B and C TET आपको क्वालिफाइड कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं, करेंगे। जिन्होंने सी एस बी भी किया है तो उन्हें सी टेट की कोई ज़रूरत नहीं है, अगर सी टेट किया है तो सी एस बी की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे अप्लाई करने के लिए आपको इस तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है application form as available in a school office for hundred rupees. उस इसके अलावा मे ऑल्सो भी डाउनलोड, इसके अलावा मैं आपको वेबसाइट पे ले जाके दिखा देती हूँ कि आप इसकी जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो कैसे डाउनलोड करेंगे एंड कैसे देख सकेंगे। तो चलिए हम वेबसाइट पे चलते हैं। ये हम वेबसाइट पे आ गए हैं। मैंने बताया कि आपको कैसे अप्लाई करना है। तो स्कूल जो है आपको वहाँ पर प्रोवाइड कराएगी एग्जामिनेशन फॉर्म जिसको आपको अप्लाई करना होगा और उसमें आप शॉर्टलिस्टेड होंगे, देन आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी। तो यहाँ पे जो लेटेस्ट न्यूज़ आ रही है इसमें ये फर्स्ट वाला डाउन डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म करके ये आया हुआ है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे एंड ये प्रोसेस देखते हैं कैसे किस तरीके से ओपन हो रहा है। अभी थोड़ा सा टाइम ले रहा है, प्लीज़ वेट। एंड ये देखिए, ये इस तरीके से सरफेस ओपन होकर आ रहा है। यहाँ पे download application form PGT, TGT, counsellor, special educator. Then आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये जो डॉक लिखा हुआ है तो यहाँ पे जब आप इस तरीके से ओपन करेंगे तो ये ये आपको ये इस तरीके से यहाँ पर डाउनलोड करके आएगा ये आपके गूगल ड्राइव में। और इस तरीके से ये फॉर्म सरफेस जो है ये ओपन होकर आएगा। आपको ये सारा फिल करना होगा। नेम आपको फुल फुल नेम आपको देना है ब्लॉक लेटर्स में। उसके बाद ये आपको पूरा एक एक चीज़ें यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ और ये सारी चीज़ें, नेशनैलिटी, ये सारी चीज़ें आपको भरनी है, nationality, state, address and mobile number आपको देना है, ईमेल आईडी आपको देना है, प्रेजेंट प्रीवियस ऑक्यूपेशन, ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी है, फैमिली लाइफ के बारे में आपको पूरा शेयर करना है। यहाँ पर आपको एजुकेशनल रिकॉर्ड्स भी पूरे आ, लिखने हैं। ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। एग्ज़ाम आपका कौन सा है, marks, percentage, division, year of passing. तो इस तरीके से ये आपको फॉर्म फिल करके साथ ही में आपको अटेस्टेड जो भी आपके सर्टिफिकेट्स हैं वो भी आपको मेल करने हैं या फिर आपको पोस्ट के थ्रू आपको पोस्ट करना है। ठीक है, तो ये पूरी डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन दी हुई है। होप आपको ये समझ में आई होगी ये पूरी रिक्रूटमेंट के बारे में। अगर इसके अलावा भी आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और मैं आपको बता दूंगी जिस तरीके से भी मुझे टाइम मिलेगा। देन आपको ये लिंक भी मैंने आपको बता दिया है, आप कहेंगे तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूँगी। और ये पूरा प्रोसेस इस तरीके से आपको अप्लाई करना है। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करिए, लाइक करिए एंड सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। Thank you so much.